देखो फर्स्ट वाला देखो, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है, गुणनफल ज्ञात कीजिए। देखो इसको हल्के में ना लेना, परीक्षा में इससे संबंधित पक्का आएगा, याद रखना, हल्के में ना लेना बेटा। जो दो बहुपदों का गुणा किया जाता है ना इस तरह का, जैसे पहला ले लो, मैं जो क्वेश्चन बता रहा हूँ इस टॉपिक को देख लो ध्यान से, समझ लो। यहाँ पे जैसे यक्स का स्क्वायर, इसका गुणा करना बेटा यक्स प्लस दो में, इसका गुणा कितने बच्चे कर लेंगे मुझे जल्दी से बताओ, कितने बच्चे कर लेंगे। अभी मैं सबका आज व्हाट्सअप स्टेटस देखूंगा कौन कर रहा है और कौन नहीं कर रहा है। हाँ, सबका व्हाट्सअप का स्टेटस आज मैं खुद देखूंगा भाई, एडिटर साहब आज मुझे फ़ोन देना, मैं हर किसी का देखूंगा कौन लगाया है कौन नहीं लगाया है। जिसके भी स्टेटस में नहीं लगा होगा फिर हम निर्णय करेंगे आगे क्या होना है। चलो देखो बच्चा, इसको करना बहुत ही आसान है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में है, याद रखना। अगर इस टाइप का आपको नहीं आता है तो नाइन्थ में आप अच्छा नंबर नहीं पाओगे, ये पक्का जान लो, क्योंकि बहुपद का क्वेश्चन आएगा ये तो पक्का है, और बहुपद का क्वेश्चन आए तो गुणनफल करने को ना आए, ऐसा हो कहाँ सकता है। हाँ चलो देखो इसमें कैसे करते हैं, मैं थोड़ा सा बताता हूँ। यक्स का स्क्वायर का बच्चा इसमें यक्स में गुणा करोगे, आपको पता है इसकी दो घात है, इसकी एक घात है, ये दोनों एक हो जाते हैं। हाँ, दर्द दिलों के कम हो जाते, मैं और तुम अगर हम हो जाते। बड़ा बेसुरा आवाज़ है, लेकिन थोड़ा सा मैंने बोला ना। तो इसका जब गुणा होगा बच्चा तो ये यक्स की घात कितना हो जाएगा, तीन, और यक्स का स्क्वायर का जब दो में गुणा होगा बेटा तो ये हो जाएगा दो यक्स का स्क्वायर। ये हो गया आंसर। अच्छा एक बात ईमानदारी से बताओ तुम लोग, क्या ये समझ में आया? जिसको ना समझ में आया वो नो लिख के कमेंट करे, जिसको ना समझ में आया बाबू वो एन ओ नो लिख के कमेंट करे। ये टॉपिक देखो बच्चा बहुत आसान नहीं है, इसमें बहुत सा मज़ा भी नहीं आएगा बहुत से बच्चों को, लेकिन याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर नाइन्थ में आप पढ़ रहे हो, चाहे आपका यूपी बोर्ड है, सीबीएसई बोर्ड है, बिहार बोर्ड है या एमपी बोर्ड है, कोई भी बोर्ड है बेटा, तो तुम्हें क्या करना होगा, इसे ज़रूर सीखना होगा। हम्म चलो ठीक है, तो अब देखो यहाँ पे समझो, जिनको नहीं समझ में आया वो BASIC_MATH जरूर पढ़ लें एक बार, क्योंकि उनका बेसिक गड़बड़ है। तो बेटा बेसिक तुम जरूर पढ़ लो एक बार, बिना बेसिक के कुछ ना होगा, बेसिक सीखो। चलो अगला है यक्स का स्क्वायर अपान टू, इसको क्या करना है बचवा, इसको करना है बेटा दो यक्स प्लस वन में गुणा। अब इसको कितना बचवा कर लेगा, हाँ कर लोगे ना, जल्दी बताओ मुझे। देखो समझो यहाँ पे समझो, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा ये। खुशी सिंह क्यों नहीं आएगा? सचिन कुमार पाल बेटा तुम कॉल कर रहे हो ना, तुम्हें एकदम से ब्लॉक कर देंगे, जान लो। तुम ही फ़ोन कर रहे थे ना। अबे कितनी बार बताऊं नालायक हरामखोर की कॉल करने का एक टाइम है, उसी टाइम पे किया करो, हर समय टार्चर ना किया करो हमें। हाँ बताओ कौन बात करेगा तुमसे हर समय? तुम रात के बारह बजे कर दोगे, सुबह तीन बजे कर दोगे, कोई सो रहा था भाई। हाँ रात के आठ बजे कर दोगे, चौबीस घंटा नहीं किया करो भैया। चलो इनको क्या करेंगे देखो समझो, देखो बेटा इनको मैं इधर मिटा के यहाँ ला के निपटाऊंगा, फिर वहाँ पे ले जाके इनको पटक दूंगा, समझना। ये हो गया। देखो समझो, इसमें अंदर में दो जोड़ी है, हाँ जोड़ीदार हैं, जैसे ऐसे समझ लो इनको, अंदर में क्या है, ये पति पत्नी है, ये क्या है पति पत्नी है, ये पड़ोसन है। अब भाई अगर पड़ोसन की लड़ाई होती है, चाहे पति से हो या पत्नी से हो, तो लागेंगे दोनों ना। अगर जोटाउज हो जाएगी मार पिटाई तो दोनों लगेंगे ना कि नहीं बताओ, लगेंगे ना। तो वैसे है यहाँ पे इनका मल्टीपल करेंगे तो दोनों में करेंगे, सिर्फ एक में नहीं करेंगे। तो यक्स स्क्वायर का गुणा पहले किस में करेंगे, यक्स स्क्वायर अपान टू का मल्टीपल पहले बेटा इसमें पहले वाले पद में करेंगे दो यक्स में, किसमें करेंगे, दो एक्स में। अब तुम आगे की कहानी समझो, तो दो एक्स में करेंगे तो ये ऐसे बनेगा, हम्म बोलो बनेगा ना। इसमें से बचवा आपका ये दो से दो कट जाएगा, क्यों भाई कट जाएगा ना, छोटा हो जाएगा, और इसकी दो घात इसकी एक घात दोनों जुड़ जाएंगे, फाइनल में जो मिलेगा यक्स का घात तीन मिलेगा। क्यों भैया मैंने कोई बुराई किया का है, मैं सही किया ना। और ये अब पहला इसमें हो गया दो यक्स में, अब बेचारा वन बच रहा है, क्या बच रहा है, वन। अब देखो तुम यहाँ पे समझो क्या बच रहा है, वन। देखो वन एक ऐसा सार्वजनिक नंबर है, ये ऐसा समाज सेवी है जिसको कितना मारो खूंदो पीटो काटो इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, नहीं, इसमें जिससे भी गुणा करेंगे वही आएगा। तो ये यक्स स्क्वायर अपान टू का गुणा करोगे यक्स स्क्वायर अपान टू आएगा, ये आंसर हो जाएगा। देखो एक हरामखोर को मैं ब्लॉक करता हूँ पहले, इतना नालायक है ये, इतना दुष्ट है, मैं इनको क्या क्या बोलूँ, क्योंकि ये इतना ज़्यादा परेशान करते हैं भाई। देखो एक वीडियो कॉल कर रहा है, तुम लोग को दिखा दूँ क्या, दिखा दूँ का? हाँ रुको मैं इसको ब्लॉक कर देता हूँ, दिखाऊंगा नहीं, बहुत देखने लायक है नहीं है ये, देखने लायक है नहीं।
हाँ चलो इसको लिख लो, जल्दी लिख लो। सबको आया समझ में? आया समझ में ना? देखो ठीक है, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस बात को अपने दिमाग में रख लो, जेहन में बसा लो। और एक बात समझ लो बच्चा, अगर तुमको सीखना है तो क्लास छोड़ के ना जाना, नहीं पढ़ना है यूट्यूब पे खूब खोजो, बहुत सारा चैनल मिलेगा, बहुत सारा मास्टर मिलेगा, बहुत कुछ तुम्हें मिलेगा नया नया, और बहुत मज़ा भी आएगा। हाँ, कहीं रंगारंग गर्मा गर्म वाला कार्यक्रम का वीडियो पा पढ़ाई वढ़ाई भुला जाओगे, यूट्यूब पे बहुत कुछ मिलता है। हाँ, तो इसलिए अगर सीखना है तो क्लास को पूरा देखो। मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। हमारी कोशिश होगी भरपूर कि तुम्हें सब कुछ मिले जो तुम चाहते हो क्लास में। हाँ चलो, तो पढ़ना है तो भैया ठीक है, नहीं पढ़ना है तो भगवान मालिक हैं आपके, हम तो थोड़ी हैं। अब इतनी चूंटी यहाँ आ गई भाई, कहाँ से ये? क्यों मेरा जीना मुश्किल कर दोगी का तुम लोग? हम्म, यहाँ कहाँ गिरा जो आ रही हो? है भाई बड़ा मुश्किल है यार अब तो। एक मिनट रुक जाओ भाई, यहाँ पे बड़ी ज़्यादा अत्यधिक मात्रा में चींटी आ गई, पता नहीं यहाँ पे ये लोग ला के क्या क्या रख देते हैं, हमारे सारा सिस्टम ये लोग गड़बड़ कर देते हैं, इतने नालायक हैं, पता नहीं कहाँ से पैदा हो गए ये। चलो जल्दी लिख लो इसको, लिख लो, आगे बढ़ते हैं। चलो जल्दी करो, हो गया। चलिए एक मैं और देता हूँ, आप लोग उसके बारे में मुझे बताओ, फिर हम बात करेंगे। हाँ एक मैं और देता हूँ यार, आधा मिनट रुक जाओ बाबू, आधा मिनट रुक जाओ यार, बहुत ज़्यादा मात्रा में यहाँ पे चींटी आ गई, पता नहीं क्यों मुझसे नाराज़ हैं ये। आ, ये लोग यहाँ पे ला करके थोड़ा सा आ, मीठा टाइप का कुछ डाल दिए थे। हाँ अभी यहाँ पे आके बैठे हुए थे और इन लोगों ने यहाँ पे बड़ा गड़बड़ कर दिया भाई। मैं इनको थोड़ा भगा देता हूँ, थोड़ा सा रुक जाओ भाई। हाँ इनको भगाना ज़रूरी है, नहीं तो ये बहुत काट रही हैं, जी भर के काट रही हैं मुझे। चलो ठीक है, ओके, चल भाई निकल ले, निकल ले, तुम लोग निकल लो। हाँ जी बिल्कुल ठीक है, ठीक है, कमेंट आ रहा है, सबका कमेंट आ रहा है, सबका कमेंट आ रहा है बेटा, ओके बहुत अच्छे। चलो देख रहे हो ये सब क्या हो रहा है।
दीपक, क्या हुआ भाई? हाँ प्रियांशु, ठीक है, आप लोग इसे कर लोगे सभी लोग ना? विपिन, बहुत मज़ा आ रही तुम लोग को, पता नहीं यार ये लोग पता है यहाँ पे आके बैठते हैं जब क्लास नहीं होती तब अपना कुछ खाते पीते मज़ा लेते हैं, और ये आके मुझको खाती बाद में। चलो एक बात बताओ, हाँ एक बात के साथ साथ तुम कई बात बताओ, इसका कितना आएगा भैया? मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्लास नाइन्थ में हो बेटा, अगर ये नहीं आता तो समझ लो बहुत गड़बड़ है। जल्दी मुझे बताओ, इसको कर लोगे ना? हम्म कर लोगे ना बच्चा? चलो जल्दी सभी बच्चे जवाब दो, कर लोगे ना? जल्दी बताओ फटाफट। हाँ जी बिल्कुल कैलाश, ठीक है, कमेंट आ रहा तुम्हारा। विपिन ठीक है, बहुत अच्छे, very good very good very good, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलो ओके, चलो ये पता नहीं क्या चाहती हैं भाई, हम्म दिल चाहती हैं या जान चाहती हैं या मुझे ही चाहती हैं। आगे चले, क्वेश्चन पे चलें। तो देखो बच्चा, इनको करना बहुत आसान है। पहले यक्स का पकड़ोगे, यक्स में गुणा करोगे, तो बेटा देखो जब यक्स का गुणा यक्स में करोगे तो यक्स का स्क्वायर हो जाएगा। वो कैसे होता है? इसकी घात एक और इसकी घात एक, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं बाबू। क्या होती हैं? गुणा करने पे घातें जुड़ जाती हैं। तो फाइनल में यक्स का स्क्वायर हो गया जब यक्स का गुणा यक्स में हुआ। अब यक्स का गुणा वन में होगा भैया तो ये यक्स हो जाएगा। इतना समझ में आया? अब मैंने यक्स को पकड़ के इन दोनों में गुणा कर दिया। अब यही प्रक्रिया आगे भी चलेगी। ये फोर को पकड़ के इन दोनों में गुणा करोगे तो बेटा जब फोर का यक्स में मल्टीपल करेंगे तो फोर यक्स, और जब फोर का वन में करेंगे तो ये फोर। अब मुझे तुम लोग इसको फाइनल करके बताओ कितना आएगा। बंटी सिंह जल्दी बताओ, मनोज यादव, नाव्या गुप्ता, हिमांशु वर्मा, ऋषभ पांडे, सभी बच्चा बताओ फाइनल करके कितना आएगा। जल्दी करो, देर ना करो, फटाफट। चलो भाई जल्दी बताओ कितना आएगा, तब तक मैं थोड़ा झाड़ू लगा देता हूँ यहाँ पे। हाँ तुम लोग कहोगे वाह कितना मज़ेदार बात है ना। चलो जल्दी बताओ कितना आएगा, जल्दी करो फटाफट, देर नहीं। कर लोगे, मुझे पूरा उम्मीद है तुम कर लोगे, पक्का कर लोगे, पक्का कर लोगे भाई। सब लोग भाग जाओ यहाँ से, चलो चलो निकल लो बाहर, निकल लो, यहाँ पे क्लास चल रही, डोंट डिस्टर्ब। चलो भाग लो, भाग लो तुम लोग, भाग लो, भाग लो यहाँ से, भाग लो, यहाँ पे चीटी उटी की जगह नहीं है। चलो बाद में आना, बाद में आना, सबको मिलेगा। चलो।
अभी क्लास में डोंट डिस्टर्ब। चलो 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 चलो, ओके। हाँ तो ठीक है। खुशी सिंह बहुत अच्छे, आभा त्रिपाठी ठीक है। तो भैया ये यक्स का स्क्वायर हो जाएगा। देखो बाबू इनका जो सजातीय पद है वो जुड़ जाएगा। हाँ बहुत अच्छे बच्चे। संदीप रावत, संदीप थोड़ा गलत कर दिए बेटा। देखो ये यक्स का स्क्वायर यक्स में नहीं जुड़ेगा, ना ना ना, इसकी घात अलग है, ये जुड़ेगा दोनों, तो ये पाँच यक्स प्लस चार हो जाएगा। ये करेक्ट आंसर है। कुछ बच्चे यक्स का क्यूब प्लस फोर एक्स कर ले रहे हैं, इनको ये में जोड़ दे रहे हैं ना चाचा, ऐसे ना होगा। गौरव पांडे, हाँ गौरव जी बहुत अच्छे। प्रियांशु, ज्योति, सचिन पाल, लिख लो, नोट कर लो, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। जल्दी करो, फटाफट लिख लो बच्चे, लिख लो। हो गया? हम्म देखो ये इंपॉर्टेंट है, आज मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ बेटा, एक बात ध्यान रखना अपने दिमाग में, आज ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाँ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और मैं बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन नहीं बताऊंगा, मैं बहुत ही छोटा छोटा बताऊंगा, लेकिन तुम्हें आना चाहिए। चलो गुणनखंड ज्ञात कीजिए। देखो मैं इसको सबको क्यों बार बार करवा रहा हूँ पता है तुम्हें? मैं इसको सबको बार बार इसलिए करवा रहा हूँ, आज मैं आगे नहीं पढ़ा रहा हूँ, जहाँ तक मैं कल पढ़ाया था वहीं तक पढ़ा रहा हूँ। और कोनो नालायक ये नहीं कहेगा ये रिवीजन क्लास है, मतलब लाइव नहीं है। बेटा देखो मैं लाइव हूँ, मैं तुम सबका थोबड़ा देख रहा हूँ। हाँ कौन कौन कपड़ा पहन कैसे बैठे हो, कैसे दुर्दशा है तुम्हारी, मैं सब देख रहा हूँ। हाँ कुछ तो सही से बैठा है, कुछ तो वैसे बैठा है, बोलने लायक नहीं है। हाँ तो ये मत कहना कि लाइव नहीं है। देखो मुरारी लाल कैसे बैठे हैं, ए मुरारी, चलो देखो इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, इनका क्या करना बेटा, गुणनखंड करना है। क्या करना है, गुणनखंड करना है। याद रखना आज इतने टॉपिक में बताऊंगा, इसमें से तुम्हारे एग्जाम में कुछ ना कुछ जरूर आएगा, ये तुम पक्का जान लो। बारह एक्स का स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस वन, मुझे बताओ इसका गुणनखंड कौन कौन कर लेगा भाई? हम्म शोभित कुमार देख रहा हूँ तुम भी बड़ा गड़बड़ दशा में बैठे हो। हाँ?
चलिए जल्दी करिए, फटाफट करिए। कैसे? देखो इनको क्या करना बच्चा, इनका हमें गुणनखंड करना है। मतलब अभी अभी हम लोग क्या करते थे, उनके लड़कों बच्चों से पापा की पहचान करते थे, अब पापा से लड़कों बच्चों की पहचान होने वाली है। देखो समझो, जो भी एक्स स्क्वायर का गुणांक है, गुणांक जानते हो तुम? चलो मुझे बताओ, माइनस पाँच वाई स्क्वायर, इसमें मुझे वाई स्क्वायर का गुणांक बताओ कितना है, वाई स्क्वायर का गुणांक बताओ कितना है बेटा, जल्दी करो कितना है बताओ, फटाफट बताओ कितना है। अच्छा इसी दशा, इसी दशा में एक और बता दो, पाँच बटा तीन जेड, इसमें जेड का गुणांक कितना है? बंटी सिंह, ये 2.1 से लेके 2.5 के बीच का है, 2.1 से 2.5 के बीच का है। लक्ष्मी साख्या बहुत अच्छे, गौरव पांडे वेरी गुड, अश्वनी बहुत अच्छे, अर्पित, संदीप, महेश वेरी गुड बच्चे बहुत अच्छे। ठीक है, देखो बेटा इसमें जो पाँच बता रहा है उसका गलत है, चिन्ह के साथ में गुणांक लिखा जाता है। इसका जो गुणांक है वो क्या है, माइनस पाँच है, जिसे इंग्लिश में कॉफिशिएंट बोलते हैं। अगर इसमें बात करें बचवा तो इसमें जेड का गुणांक पाँच बटा तीन है, यानी सीधे सीधे शब्दों में कहें तो वेरिएबल्स के साथ में लगा हुआ जो कांस्टेंट होता है वही गुणांक होता है, वही क्या होता है, गुणांक होता है। जितने भी बच्चे अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं करे बाबू, इज्जत के साथ लाइक कर दो जल्दी से, ठीक है, आपकी जिम्मेदारी है। अगर आप उसे समझेंगे तो हम बेहतर से बेहतर आपको सुविधा दे पाएंगे, अगर आप नहीं समझेंगे तो हमारी मजबूरी होगी, फिर हम भी आपको नहीं समझ पाएंगे। हाँ, इसलिए आप समझें, क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें, आपकी जिम्मेदारी है। हम पूरा जी जान लगा देंगे, हमारी पूरी टीम आपके लिए कि आप टॉप कर सको, सिर्फ नाइन्थ में नहीं टेंथ में भी, बोर्ड एग्जाम में भी आप टॉप कर सको, समझ रहे हो ना। इसलिए मैं आपको नाइन्थ से पकड़ा हूँ और मैं आपको टेन के लेवल तक ऊपर तक ले जाऊँगा। और एक ही बार लाइक करना बेटा, एक बार जो कर दिया दोबारा नहीं करेगा। मैं देख रहा हूँ कुछ दोबारा करने के चक्कर में हटा दे रहा है, एक बार होता बाबू, दो बार नहीं। तो ये तुम समझ गए गुणांक, हाँ। अब देखो समझो, इसमें यक्स स्क्वायर का गुणांक क्या बारह है, बारह का गुणा एक में करोगे क्या हो जाएगा बारह। इसको सिर्फ अपने दिल में जानना है, किसी से कहना नहीं है। अब हमें कोई दो नंबर खोजना है जिसको गुणा करने पे बारह आ जाए, कोई दो गिनती खोजना है गुणा करने पर बारह आ जाए। यहाँ पे प्लस है तो जोड़ने पर, और जोड़ने पर सात आ जाए। जल्दी बताओ कौन सी ऐसी दो गिनती है। हाँ, टेस्ट की कॉपीज चेक होगी फ्राइडे को, सैटरडे को रिजल्ट आएगा। सैटरडे को अगला टेस्ट होगा तो पिछला का रिजल्ट आएगा।
तीन और चार ना, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलो तो बच्चे वो कौन सी संख्या है? तीन और चार। तीन और चार का जब हम गुणा करते हैं तो बारह आ जाता है, और तीन और चार को जब हम जोड़ते हैं तो सात आ जाता है, है ना भैया? सही है ना बाबू? तो इस तरह से हम क्या करेंगे, ये बारह एक्स का स्क्वायर ऐसे लिख देंगे, माइनस तीन और चार या चार प्लस तीन कर लो इंटू एक्स प्लस वन। देखो अगर पढ़ना है बच्चा तो क्लास को पूरा देखना। अगर जो बच्चा क्लास छोड़ के चला गया, क्लास छोड़ के अगर तुम गए तो हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं तुम्हें आएगा कि नहीं आएगा। एक भी क्लास गैप नहीं करना। देखो मुझे लग रहा है बच्चे गड़बड़ हो रहे हैं, क्यों भाई मज़ा नहीं आ रही? मतलब मैं सिर्फ आसान आसान पढ़ाऊँ तब तुम पढ़ोगे ना। चलो बारह एक्स का स्क्वायर माइनस चार का एक्स में गुणा करोगे बेटा ये चार एक्स हो जाएगा। ब्रैकेट के पहले अगर माइनस है तो ब्रैकेट खुलने पे अंदर के चिन्ह बदल जाते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, और ये तीन एक्स और ये प्लस वन, ठीक है। PVR Study एडिटर आप काम कर लीजिए जो भी इम्पोर्टेंट है तो अच्छा है, यहाँ पे कमेंट करने की आपकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपकी सुनने वाले नहीं हैं। हाँ ये बच्चे आपकी सुनने वाले हैं नहीं, और इनसे निवेदन नहीं किया जाता है, इनको कहा जाता है, इनको ऑर्डर दिया जाता है क्योंकि ये नाइन्थ के बच्चे हैं, इनको बोला जाता है भाई करो जल्दी करो, तुरंत करो। इन दोनों में कॉमन क्या होगा पहले मुझे कोई बताएगा? पूजा कुमारी बहुत अच्छे, ठीक है। आभा त्रिपाठी बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से धन्यवाद। देखो बाबू इसमें चार एक्स कॉमन होगा तो इसमें तीन एक्स बचेगा। देखो बारह एक्स स्क्वायर में चार एक्स कॉमन अगर होगा तो इसका मतलब है कि इसको चार एक्स से भाग किया जाएगा, इसका मतलब है इसको चार एक्स से भाग किया जाएगा, ठीक है। इसका मतलब यही होता है, कॉमन का मतलब ही यही होता है। तो देखो बचता कैसे है वो मैं थोड़ा तुमको डिटेल में बता देता हूँ। देखो बेटा यक्स स्क्वायर को हम यक्स इंटू यक्स लिख सकते हैं और चार एक्स को हम चार गुणे यक्स लिख सकते हैं। इसमें से एक यक्स से एक यक्स कट जाएगा बेटा, चार से ये बारह कट जाएगा, तीन, तीन बचेगा। ऊपर आपका तीन बचा है और एक यक्स बचा है, बाकी नीचे कुछ ना बचा है, कुछ ना बचा ना। तो इस तरह से हम कहते हैं कि जब बारह यक्स स्क्वायर में बेटा चार यक्स कॉमन लेते हैं तो तीन यक्स बचता है। ये कॉमन का मतलब यही हुआ। अब तुम समझ गए ना, ये चार एक्स कॉमन इसमें लिया तो ये कैसे बचा।
बोलो समझ गए ना खुशी सिंह? ठीक है। अब देखो ये तो कॉमन मैंने लिया था, इसमें से ये बचा, अभी इसमें से भी कॉमन लिया हूँ तो माइनस का ये वन बचेगा। भैया चार एक्स को जब चार एक्स से ही भाग करेंगे तो एक आएगा, सीधी सी बात है, चार को चार से भाग करोगे एक आएगा, आठ को आठ से भाग करोगे एक आएगा, ये ठीक है। उसके बाद इसमें क्या करोगे बेटा, कुछ भी नहीं है तो हम क्या करेंगे, हमें माइनस में कॉमन लेना है, माइनस वन। कोशिश ये होती है कि दोनों कोष्ठक के जो पद हैं वो बराबर आने चाहिए। अगर इसमें कोई कॉमन नहीं है तो वन हमेशा कॉमन होगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा तीन यक्स माइनस वन। इस तरह से बच्चा क्या होगा, जो दो बार कॉमन है वो एक बार हो जाएगा, तीन यक्स माइनस वन, और ये जो कॉमन है चार एक्स और ये माइनस वन, इसको एक जगह लिख देंगे तो चार एक्स माइनस वन हो जाएगा। यहाँ पर मैं तुमको एक अच्छी बात बताऊँ, अगर ये आ गया ना बेटा, तो इनका अगर हम गुणा करें आपस में, इनका मल्टीपल करें, और अगर ये सही है, अगर ये सही है तो फिर से यही आ जाना चाहिए। बताओ आ जाएगा कि नहीं ऐसा? सभी बच्चे मुझे बताओ क्या ऐसा होगा? जल्दी से बताओ बेटा, होगा ऐसा? चलो एक बार इनको मैं करके देखूंगा, क्योंकि आज मैं आपको डीपली सिखा रहा हूँ गहराई से, चाहे जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वही रुकेंगे, फालतू के बच्चे नहीं रुकेंगे आज। देखो बेटा, सिर्फ एक्सरसाइज करने से कुछ नहीं होगा। तुम ये सोचो कि मैं एक्सरसाइज जल्दी जल्दी करके ख़त्म कर लूँ, हाँ पाँच चैप्टर पढ़ लिया, आठ चैप्टर पढ़ लिया, तो ये रिकॉर्ड बनाने से तुम्हारा कोई मतलब होगा नहीं। अगर तुम पेपर में कुछ ना करके आओगे ना, लड्डू पाओगे। इसलिए जितना पढ़ो उतना हजम हो जाए। मतलब तुम भले दो ही चैप्टर पढ़ो चार दिन में, लेकिन तुम्हारा तैयार होना चाहिए। हमारा यही फंडा होता है। कुछ ऐसे भी बचवा होते हैं, वो चाहते हैं कि चार दिन में हम आठ चैप्टर पढ़ेंगे, अब आवे भले एक कोनो, नहीं तो ऐसी पढ़ाई से कोई मतलब नहीं। जैसे तुम मार्केट गए, दस रुपया का एक सड़ा सेब खरीद के ले आए, मार्केट से दस रुपया का एक सड़ा सड़ा सेब खरीद लाए, इसमें कीड़ा पड़ा था, गंदा रहा था। और तुम्हारा एक ही छोटका भाई है, वो गया बीस रुपया का एक सेब ले आया, बीस रुपया। तुम उसको आते मान पकड़ के दो लपोटा मारे, कभी मैं तो दस रुपया का लाया था, तुम बीस का काहे लाया, तुम महंगा क्यों लेके आया? अब बताओ अच्छा कौन किया, छोटा वाला अच्छा किया या तुम अच्छा किए बड़ा वाला? बताओ कौन अच्छा किया? भाई तुम दस का ही लाए थे, सस्ता लाए थे, लेकिन तुम्हारा किसी काम का नहीं था, तो क्या मतलब, तुम्हारा तो दस भी फालतू गया। वो भले बीस लगा दिया लेकिन वो अच्छा लाया, कम से कम काम का तो है ना, तो वो अच्छा किया ना। यहाँ तात्पर्य ये है कि तुम एक चैप्टर को दस दिन में पढ़ो, वो अच्छा है।
लेकिन तुम एक दिन में दस चैप्टर पढ़ लो, तुम्हारा एक दिन का टाइम बर्बाद हो जाएगा, कुछ तुम्हें नहीं आएगा, तो इसका कोई मतलब नहीं। समझ रहे हो ना? छोटा वाला सब बता रहे हैं। बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलो बच्चे, तो अब हम क्या करेंगे, इनका गुणा करके हम ये क्वेश्चन लाएंगे। तो बस इसी कॉन्सेप्ट पे हम चल रहे हैं कि तुम्हें हम ऐसा बना दें कि तुम एग्जाम में खुद को अपने आप जांच कर सको कि हाँ हम कितना नंबर पा रहे हैं, कितना करेंगे, कैसे क्या होगा, सब बेहतर कर पाओगे। खुशी सिंह पढ़ाई कर लो, फ्रेंड बनाने का भी बहुत ज़िंदगी पड़ी है। हाँ, ये पूरी दुनिया फ्रेंड बन जाएगी अगर तुम किसी काम के हो जाओगे, नहीं तो ये सब लात मार के भगा देंगे, कोनो फ्रेंड व्रेंड नहीं बनेगा। आजकल स्वार्थ के बिना कोई दुनिया नहीं है। हम्म, तो कोई फ्रेंड क्यों बनेगा? या तो आपका चमक दमक देखेगा तब बनेगा, या तो आपकी बुद्धि विवेक देखेगा, आपका हाव भाव देखेगा। तो भैया चमक दमक वाले तो चमक दमक लेके निकल जाते हैं, बाद में बचता है झुर्रा झुर्रा, तो कुछ होता है नहीं उसमें। हाँ चलो समझ गए ना। देखो इधर, अब इनमें गुणा करेंगे तो हमें ये लाना है, मतलब लाना इतना आना चाहिए। चलो देखते हैं, तीन एक्स का बेटा जब चार एक्स में गुणा करेंगे तो ये तीन चौक तो बारह हो जाएगा। हाँ, और यक्स का यक्स में करोगे तो यक्स का स्क्वायर हो जाएगा। इतना ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। तीन एक्स का जब इसमें वन में मल्टीपल करोगे बेटा तो ये तीन एक्स हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। अब मैंने तीन एक्स का इन दोनों में गुणा कर लिया, आधा काम खत्म हो गया। माइनस वन का माइ इसमें मल्टीपल करोगे, यहाँ समझो फोर एक्स में, यहाँ से तुम समझो बेटा माइनस का अगर मल्टीपल है तो आंसर में माइनस जरूर आएगा, पक्का आएगा। तो ये माइनस हो जाएगा और फोर का एक्स में करोगे तो फोर एक्स, यानी फाइनल में यहाँ क्या आएगा फोर एक्स। बताओ दोनों बराबर आ रहा कि नहीं? हाँ, अब माइनस वन का माइनस वन में मल्टीपल करोगे बेटा, दोनों माइनस है तो प्लस हो जाएगा। संजय कुमार, हरि कृष्ण यादव, शंकर राज, बहुत अच्छे। गीता, जितेंद्र बहुत पीछे हो अभी आप दोनों लोग जोड़ी में हो तब वो पीछे हो। हाँ देखो बचवा, अब ये बारह यक्स का स्क्वायर और ये माइनस माइनस जुड़ के हो जाएगा सात एक्स प्लस वन। देखो हमने बाप को पकड़ के बेटे की खोज कर दिया और बेटा को पकड़ के बाप की खोज कर दिया, है ना मैथ आसान। देखो बेटा ये क्वेश्चन था तुम्हारा, मैंने इसको हल किया, इसके दो गुणनखंड आए।
क्या आए? दो गुणनखंड आए। उत्तर की जांच के लिए मैंने इन दोनों गुणनखंडों का पकड़ के गुणा कर दिया और चटाक दे देखो ये दादा फिर से आ गए। जल्दी से लाइक करो फटाफट, देर ना करो। कक्षा दस के बच्चे दोपहर के दो बजे से लाइव देख सकते हैं बाबू, ठीक है। कक्षा दस वाले बच्चे दोपहर के दो बजे से लाइव देख सकते हैं। कितना बजे से? दोपहर के दो बजे से देख सकते हो दादा। चलो लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो। देखो तुम लोग के चक्कर में ना मेरा ये ख़राब हो गया, क्या बोलता है इसे मैंने दिखाऊंगा तुम लोग को। इसमें आके मच्छर पड़ गया। मैं कुछ ले के रखा था यहाँ पे अपने लिए, तो तुम लोग को बताने वाला हूँ नहीं। एक मच्छर पड़ने से क्या होता है ना, हम लोग खुद सौ मच्छर के बराबर हैं। चलो ठीक है, अभी जाके टारगेट पूरा हुआ हंड्रेड। बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। चलो लिख लो। देखो बेटा ये आपका क्वेश्चन था, इससे मैंने आंसर लाया इतना, इस आंसर का गुणा करके फिर से क्वेश्चन आ गया। चलो मैं मिटाता हूँ अब, हम्म मिटाता हूँ। सभी बच्चे जल्दी से बोलो क्या आपको ये समझ में आया, यस या नो? जल्दी सभी बताओ, क्या आपको ये समझ में आया, हाँ या नहीं? जल्दी करो फटाफट, देर ना करो चचा। आया ना समझ में सबको? लिख लो। इसके बाद मुझे ये बताओ कि आप लोग को पहाड़ा आता है? हम्म आप कहोगे कि नाइन्थ में पहुँचे हैं, पहाड़ा का है पूछ रहे हैं। देखो बेटा कक्षा नौ में पहुँचे हो ना, ये मान के चलो कि तुम दस में हो, बोर्ड की परीक्षा देने वाले हो, तभी बेहतर होगा, अभी से लग जाओ। अच्छी खासी पढ़ाई करोगे तभी कुछ होने वाला, वरना कोरोना में तो सब पास हो गए हैं। ये सब रोएंगे, बहुत अच्छे से रोएंगे जो कोरोना में बिना पढ़े पास हुआ है, जो पढ़ा नहीं है जान लो, क्योंकि आगे कुछ होने वाला है नहीं। हम्म छोकरी मिलेगी नहीं क्योंकि नौकरी मिलेगी नहीं। हाँ, नौकरी छोकरी का बहुत बड़ा रिलेशन है आज की दुनिया में। हाँ, अगला, इसके पहले आप लोगों ने शेषफल प्रमेय पढ़ा था। शेषफल प्रमेय पढ़े हो, याद है आपको कि नहीं? हाँ।
क्वेश्चन अब देखो इसमें आ जाओ, एक इम्पॉर्टेंट की अगर हम बात करें, एक्सरसाइज 2.2 क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। देखो है तो बड़ा आसान लेकिन तुम्हें आना चाहिए। पाँच यक्स माइनस चार एक्स का स्क्वायर प्लस तीन, इनमें बेटा क्या करना है, यक्स बराबर जीरो पर इसका मान बताओ कितना आएगा, जल्दी बताओ, देखें सबसे पहले किसका आ रहा है। यक्स बराबर जीरो पर इसका मान बताओ, जल्दी करो, देर मत करो। देखो बेटा पाँच घंटा ना लगाओ, याद रखना, तुरंत बता दो। चलो नहीं आ रहा सरेंडर कर दो, मुझे नहीं आता, I am गधा, बता दो I am गधा, मुझे नहीं आता। इसी में का दूसरा पार्ट है, यक्स इक्वल माइनस वन पे इसका मान बताओ। देखो शिवाकांत का आ गया, किसान त्रिपाठी, किसान त्रिपाठी बेटा तुम्हें मैं ब्लॉक कर दे रहा हूँ क्योंकि मुझे तुम ही फेक लग रहे हो। हाँ किसान त्रिपाठी बेटा तुम्हें मैंने ब्लॉक कर दिया परमानेंट। हाँ वैसे मैंने लगा कि गलत कर दिया, तो तुम एक काम करो ना, अब शांत हो जाना, फालतू कमेंट नहीं करना, नहीं अब तुम्हें परमानेंट ब्लॉक कर दूंगा, याद रखना। ठीक है भाई, बहुत अच्छे। पहला का जवाब दो पहले, दूसरे का नहीं, पहले सभी बच्चे पहले का बताओ। देखो बेटा जब इसमें तुम यक्स का मान जीरो रखोगे, यहाँ से समझो तो ये पाँच इंटू जीरो हो जाएगा माइनस फोर, ये जीरो का स्क्वायर हो जाएगा प्लस का तीन, फाइनल में ये गुणा होगा जीरो हो जाएगा माइनस चार का इसमें गुणा करोगे सब जीरो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि किसी भी जीरो का अगर वर्ग करोगे जीरो आएगा, अगर जीरो का फोर में मल्टीपल करोगे जीरो हो जाएगा, और प्लस का तीन, यानी प्लस थ्री इसका आंसर करेक्ट है। प्लस तीन जिनका आ रहा उनका सही है। अच्छा अच्छा तुम्हारा नहीं आया का? हाँ आया ना समझ में? चलो ठीक है, बहुत अच्छे। जितने भी साथी कमेंट नहीं कर पा रहे हैं बाबू, चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लो, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, देर ना करो, आपकी जिम्मेदारी है। क्लास का टाइम याद रखना, डेली शाम को सात बजे से लेकर सात बजकर पैंतालीस मिनट तक होता है। लेकिन अगर हमारा दिल खुश कर देते हो तुम लोग ना, तो मैं आठ बजे तक पढ़ा देता हूँ। चलो सात पैंतालीस तक क्लास होती है सात बजे से, लेकिन कभी-कभी ये क्लास आठ बजे क्या सवा आठ तक चल जाती है, थोड़ा लेट लपेट ज़्यादा पढ़ा देता हूँ कि यहाँ थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, मोटे तगड़े हो जाओगे। चलो।
तो बेटा माइनस वन रखने पे कितना आएगा? विपिन ने बताया उत्तर, दीपेश ने बताया है, और आदित्य शर्मा, ठीक है बच्चा, बहुत अच्छे। माइनस वन रखोगे बाबू तो ये हो जाएगा फाइव इंटू माइनस वन, और ये माइनस का फोर ऐसे रहेगा, माइनस वन का स्क्वायर और प्लस तीन। फाइनल में पाँच का गुणा करोगे माइनस पाँच, देखो माइनस वन का वर्ग करोगे बेटा तो प्लस में वन हो जाएगा, और प्लस में वन और माइनस में फोर मल्टीपल करोगे तो ये माइनस का फोर हो जाएगा और ये प्लस का थ्री। देखो ये माइनस प्लस क्या हो जाएंगे, माइनस नौ हो जाएंगे, प्लस का तीन हो जाएगा। देखो माइनस प्लस बेटा ये घट जाएगा तो माइनस का छः आंसर आएगा। क्या आएगा, माइनस का सिक्स आएगा। इसको इसके आगे लिख लो, जिनको नीचे नहीं दिख रहा आगे लिख लो। अब सभी हमारे जितने भी साथी हैं जल्दी से बताएं, समझ में आया? बंटी नयन आया समझ में? सचिन कुमार पाल, बबुआन उज्जवल सिंह, उज्जवल सिंह बेटा तुम किसको ब्लॉक करोगे? तुम तो कर ही नहीं पाओगे, काहे परेशान हो? हम्म हाँ तुम गड़बड़ करोगे तो मैं तुमको कर सकता हूँ, ये तो पढ़ाई कर लो, आपसे निवेदन है, पढ़ लो। चलो जितने भी हमारे साथी जुड़े हैं जल्दी से बताएं आया। चलो अब इस तरह से तुम लोग इसे कर लोगे। बेटा देखो आज मैं तुम्हें इम्पोर्टेंट बताने वाला था। हाँ हाँ, आज एक इम्पॉर्टेंट सबसे बड़ा टॉपिक है परिमेय अपरिमेय, उसमें भी थोड़ा डिस्कस कर देता हूँ। देखो रोज़ पढ़ रहे हो ना, पढ़ना अच्छी बात है, मतलब ये मान लो कि अगर तुम भागते भागते जा रहे हो किसी दिशा में तो तुम्हें बीच में कभी रुक के एक बार पीछे देखना चाहिए कि भाई सही जगह भाग रहा हूँ कि पीछे मैं गड़बड़ जा रहा हूँ। हाँ, तो वही हाल है इस पढ़ाई में। कक्षा नौ में पढ़ रहे हो, दस में, किसी भी क्लास में पढ़ रहे हो बेटा, पढ़ भले रहे हो लेकिन तुम एक बार पीछे मुड़ के ज़रूर देखो कि सही जगह जा रहे हो गड़बड़। अच्छा एक बात और सुन लो, आप सभी फेसबुक चलाते होंगे इसमें से अधिकांश, तो बेटा आज तुम फेसबुक पर PVR Study लिख के सर्च करना और एक पेज मिलेगा, उसको फॉलो कर लेना। आपके मैथमेटिक्स के बहुत सारे वीडियो और लाइव सेशन फेसबुक पर भी होते हैं, जैसे यूट्यूब पे पढ़ रहे हो ऐसे वहाँ भी होता है। टाइम तो तुम अपना हर जगह बर्बाद करोगे, लेकिन हम तुम्हें हर जगह मिल जाएंगे पढ़ाने के लिए। पढ़ लेना, मन करेगा कर लेना, वहाँ पे पेड वाला भी फ्री मिल जाता है। हाँ? चलो हाँ, तो बेटा मैं क्या बता रहा था, ये क्वेश्चन पहला है। सभी बच्चे बताओ क्या ये परिमेय संख्या है? क्या ये परिमेय संख्या है, हाँ या नहीं? अच्छा ऐसे अगर परिमेय है तो तुम पी लिखोगे, अगर अपरिमेय है तो आई।
अगर ये परमीय है तो पी लिखोगे, अगर अपरमीय है तो आई। क्वेश्चन अगला है, इसी की तरह ये भी है, आ, ऐसे कर लो, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला उसमें। बेटा अगर ये परमीय है तो इसको तुम ए लिखोगे, हाँ, अगर ये परमीय है तो इसको ए लिखोगे, और अगर ये अपरमीय है तो इसको तुम बी लिखोगे। मैं ये कोड दिया हूँ तुम्हें, चलो बताओ। सुमन कुमार, संदीप, नाव्या, ललित, मीना, अजीत, अंकित, ज्योति, संजय, हरि Harikesh Singh Yadav, Suman Kumar rider, study channel, Aadi Tripathi, Pranjal, Roshan, बहुत अच्छे। देखो मैंने दो सवाल पूछे, अब मैं दोनों को बता रहा हूँ तुम्हें, समझो। देखो बच्चा, वो संख्या एक प्रकार से जो पूरी तरह से तुम्हें दिखे कि वो स्वतंत्र है, मतलब उसके कोई बीमारी थी वो ठीक हो गई, कोरोना नहीं था, कोरोना नहीं ठीक होता जल्दी ना, हो जाता है यार, नब्बे क्या पंचानवे सत्तानवे परसेंट लोगों का ठीक हो गया। तो यानी कोई बीमारी थी जो ठीक होने वाली थी और ठीक हो गई, तो वो परमीय संख्या है। अब तुम कहोगे बीमारी क्या है? बीमारी का मतलब यहाँ है अगर उसमें दशमलव लगा है, वो बटे के रूप में है, भाग के रूप में है, वो वर्गमूल घनमूल में है, अगर वो दूर हो सकता है चिन्ह, हाँ, अगर वो चिन्ह दूर हो सकता है जो उसमें लगा है किसी भी दशा में, यानी एक प्रकार से वो पूर्ण संख्या बन जाए सीधा सीधा, तो वो परमीय होगी। हाँ, लेकिन जरूरी थोड़ी है कि पूर्ण बन जाए तभी परमीय होगी। भाई जो पूर्ण नहीं होती वो भी तो परमीय होती है। देखो बता रहा हूँ, समझो। जैसे मैंने बीमारी वाला एग्जाम्पल बताया, तो देखो बेटा इसमें बीमारी है, एक अंडर रूट लगा है और ये अंडर रूट हट सकता है क्योंकि 16 क्या एक पूर्ण वर्ग संख्या है, एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है 16। बोलो है कि नहीं? अबे नालायक बोलता का नहीं तुम, चैटिंग कर रहा है, इतना लपोटा मारूंगा ना दांत बाहर निकल जाएगा, जान लो। पढ़ता लिखता नहीं, बस केवल चैटिंग करता है। चलो देखो, तो ये 12 हो जाएगा माइनस, इसका वर्गमूल करेगा बेटा तो क्या आएगा 4, और इसमें से सबट्रैक्ट करेगा तो आएगा 8। हो गया ना, देखो लल्लू आ गए ना अच्छे से सुंदर से। हाँ, लेकिन इसमें क्या है, इसकी बीमारी ना बड़ी खतरनाक है, ये ठीक होने वाली है नहीं, क्योंकि इसका जो वर्गमूल है वो एक पूर्ण संख्या नहीं आएगा, इसका वर्गमूल एक पूर्ण संख्या नहीं आएगा, इसको कुछ किया भी नहीं जा सकता, इसको ऐसे ही लिखा जा सकता है जैसे है।
अब मैं तुमको बहुत डिटेल में ले जाऊं तो कुछ कह सकते हैं, हाँ लिखा जा सकता है, लेकिन तुम नाइन्थ में हो तो अगर तुम्हारे लेवल से देखें, नाइन्थ के लेवल से, तो इसको कुछ भी नहीं किया जा सकता, इसे ऐसे ही लिखा जा सकता है, ना तो ये जुड़ेगा ना घटेगा ना कुछ नहीं होगा। तो ये क्या है, अपरिमेय संख्या है। तुमको ये बताया गया होगा बचपन से अभी तक कि जो संख्या पी अपान क्यू के रूप में लिखी जा सके वो परिमेय होती है, अन्यथा क्या होती है, अपरिमेय होती है। बंटी सिंह पढ़ाई कर लो, बंटी सिंह बेटा वार्निंग दे रहा हूँ, लास्ट टाइम पढ़ लो, पढ़ लो, कमेंट तुम्हारा गड़बड़ आ रहा है, किसी का नाम लेके ना करो। देखो जितने भी बच्चे किसी का नाम ले रहे हैं ब्लॉक करो भाई, सभी जल्दी से ब्लॉक करो। जो किसी का नाम लेके कमेंट करे उसे तुरंत ब्लॉक करो। चलो तो अब तुम कहोगे ये पी अपान क्यू का क्या लफड़ा है इसमें, ये नहीं है क्या? नहीं, क्योंकि ये हल होके उस रूप में आएगा ही नहीं। अब मैंने ये तो नहीं कहा कि अगर जो संख्या p minus under root q upon q के रूप में हो परिमेय है। अगर मैंने ऐसे कहा होता, हाँ, अगर मैंने ऐसे कहा होता चाचा, तो इसको तुम कह सकते थे परिमेय है। हाँ, यहाँ पे एक और लिख लो आर, तीनों अलग अलग। मैंने तो ऐसे कहा नहीं था कि p minus under root q upon r, क्योंकि ये तो इसी रूप का है ना, इसके नीचे वन लिख दो, p अपान क्यू के रूप का होना चाहिए, यानी इसके जो भी अंचल पंचल चारों तरफ निकले वो बराबर होने चाहिए थे। जैसे देखो इसका बराबर हो गया, हो गया ना। देखो यहाँ पे पढ़ाई के अलावा तुम्हें मैं एक और लैंग्वेज बताता हूँ, तुम्हें वो ज़्यादा समझ में आती, मुझे ऐसा लग रहा है। हम्म, तो ये क्या है, पी अपान क्यू का मतलब ये है कि जैसे इस पे अंडर रूट एक प्रकार से वो संख्या या ऐसे नहीं होनी चाहिए जहाँ एन कोई भी पूर्ण संख्या है, ऐसे नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसा है तो अंदर में आने वाली संख्या क्या हो, या तो पूर्ण वर्ग हो या पूर्ण घन हो। आने वाली संख्या क्या हो, पूर्ण वर्ग हो या पूर्ण घन हो, और उस पर चिन्ह भी उसी प्रकार का हो। कुल मिलाकर के वो घनमूल वर्गमूल का चिन्ह हट सके। अगर हट सकता है तो परिमेय होगी, अन्यथा अपरिमेय होगी। अन्यथा क्या होगी, अपरिमेय संख्या होगी। समझ गए ना बच्चा? फिर भी किसी को कोई समस्या है तो बता दो। देखो आज मैंने आप लोगों को बहुत सारा रिवाइज करवाया ना, ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेटा, जो जो मैंने आज रिवीजन करवाया बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। आपका बहुपद खत्म हो गया है, इसमें मैं एक क्लास और लूँगा, मैं उसमें थोड़ा सा और समझाऊंगा, लेकिन आप लोग ये मान के चलो कि आपका बहुपद खत्म हो गया। ठीक है भैया, अभी जाना नहीं, अभी तो लड्डू मिलेगा। अरे अभी तो कथा खत्म हुई, प्रसाद तो ले लो, काहे भागे हो?
फूटे देता पछोरे देता, सुने हो कि नहीं? पहले ये बताओ मुझे, कितने लोग सुने हैं? पहले हम छोटे थे ना, अपने नाना के साथ बारात जाते थे। नाना हमारे एक साइकिल लेके जाते थे, पीछे कैरियर रहता था बड़ा सा, मैं लटक लेता था दौड़ के, और मुझे कितना भी रोकते थे लेकिन मैं मानता नहीं था। मैं जैसे चड्डी बंडी पहने रहता था वैसे चला जाता था, और वो भी बूढ़े आदमी बुजुर्ग ले जाते थे, उनकी कोई बेइज्जती नहीं होती थी, और मुझे बहुत मज़ा आता था, है ना। तो वहाँ पे बहुत कुछ सुनने को मिलता था, बहुत कुछ सीखने को मिलता था। चलो देखो, अब मतलब की बात क्या करने वाले थे कि बच्चा आपकी क्लास PVR Study के Facebook पेज पे भी होने वाली है। अगर आप में से जो भी Facebook चलाते हैं, जो भी Facebook चलाते हैं वो Facebook पर PVR Study सर्च करेंगे तो उन्हें एक पेज मिल जाएगा जिस पे आपको क्लास नाइन्थ का और BASIC_MATH का हर प्रकार का वीडियो कोर्स आपको मिलेगा Facebook पर। यकीन मानो उस पर बहुत सारे वीडियो अब तक पड़े हैं, हाँ, वहाँ से जा कर के आप पढ़ सकते हो। इसके अलावा डेली सारी क्लास के लिए आप सभी टेलीग्राम पर PVR Study ज़रूर ज्वाइन कर लो। अब तक जितनी क्लास चल चुकी है सारी क्लास टेलीग्राम पे दी गई है, तो बच्चा Telegram channel ज़रूर ज्वाइन करो। व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं मिलता सब, ठीक है, व्हाट्सएप ग्रुप में सब नहीं मिलता है, इसलिए Telegram channel ज़रूर ज्वाइन करो, ठीक है। खुशी सिंह जो भी नाम ले रहा है मैं इनको ब्लॉक कर रहा हूँ परमानेंट। भाई ये पागल वागल है का PVR Study एडिटर? हाँ, काहे को जो उसको काहे ब्लॉक कर रहा है? इमोजी लगा रही इसलिए। इन नालायक हरामखोरों को तो तुम नहीं ब्लॉक कर रहा है जो नाम ले लेके कमेंट कर रहा है। हाँ सर्वेश कुमार बेटा तुम्हें ब्लॉक कर दिया गया, ठीक है। देखो सब इसका नाम ले लेके कमेंट कर रहे हैं, जो नाम ले रहा है उसको ब्लॉक करो। खुशी आपका कमेंट अभी नहीं आएगा, ये इनकी मिस्टेक से हो गया अनहाइड पाँच मिनट के लिए, फ़िलहाल कल से आएगा, ठीक है, कल से आएगा, ठीक है। आज अभी पाँच मिनट के लिए होल्ड कर दिया इन्होंने, आपको ब्लॉक नहीं किया गया है। देखो कोई किसी का नाम लेके कमेंट ना करो, ईमानदारी से सभी पढ़ो, अच्छे से कुछ बनो। किसी का नाम लेके कमेंट करने से कुछ नहीं होने वाला है। हाँ देखो बच्चा सभी Telegram channel पे ज्वाइन कर लो। आपको जो भी पीडीएफ के लिए डंडा कर रहे हैं, चैप्टर दो और चैप्टर तीन का पीडीएफ आपको तेईस अगस्त के पहले मिल जाएगा। तेईस अगस्त के पहले साइंस के दोनों चैप्टर का पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। कहो दादा ठीक है ना। अच्छा आप लोग ये बताओ कौन कौन कहाँ से जुड़ा है, कौन कौन कहाँ से जुड़ा है ये बताओ मुझे। जैसे आपकी क्लास प्रयागराज उत्तर प्रदेश से होती है, तो आप लोग कहाँ से हैं जल्दी बताओ तो मुझे एक बार।
कौन कौन कहाँ से जुड़ा है जल्दी बताइए, अपना शहर और अपना राज्य, दो चीज़ बताना बस। क्लास ख़त्म हो गई है, हम बच्चों का परिचय करना चाहते हैं कि कौन कौन हमारे साथी, कौन कौन हमारे नालायक स्टूडेंट कहाँ से जुड़े हुए हैं। अरे भाई ये तो मैं प्यार से बोलता हूँ, ये तो प्यार है आप लोगों के लिए, नालायक वालायक जो बोल देता हूँ, बाकी तो आप लोग बहुत अच्छे हैं। चलो कमेंट आना शुरू हो गया है, जिसमें मैं सबसे पहले देख पा रहा हूँ ज्योति सिंगरौल का कमेंट है, ये पन्ना से जुड़ी हैं। पन्ना, आ, पन्ना बोलने के चक्कर में मुंह में मच्छर घुस गया, पहले ही डिस्टर्ब हो गया। आ, पन्ना जो है मध्य प्रदेश का एक जिला है, है ना, सही बोल रहा हूँ ना? नालंदा बिहार से हरि कृष्ण कुमार जुड़े हैं, मध्य प्रदेश से किसान तिवारी जुड़े हैं भाई, इनका नाम किशन तिवारी है। गया बिहार से सुमन कुमार राइडर हैं। प्रांजल पांडे को ब्लॉक कर दो भाई, ये फालतू कमेंट कर रहा है। प्रतिमा विश्वकर्मा मध्य प्रदेश से हैं, रीवा जिला है इनका। छपरा बिहार से गौरव पांडे हैं, मऊ मऊ उत्तर प्रदेश से विकास जुड़े हैं। रीवा मध्य प्रदेश से भाई आदि जुड़े हुए हैं। वर्तिका भी रीवा मध्य प्रदेश से हैं। और सावंत सिंह को बिल्कुल ब्लॉक कर दो अच्छे से पूरा टाइम के लिए। अर्पित ये बलिया से जुड़े हैं, ठीक है। देखो एक ही बार कमेंट करो बाबू, बार बार ना करो यार, एक ही बार करो ना, हाँ एक ही बार। शोभित यूपी कानपुर से जुड़े हैं। कुछ बच्चों के कमेंट निकल जा रहे हैं, मुझे नहीं दिख पा रहे हैं, मैं उनका भी बोलूँगा अभी, थोड़ा सा रुक जाओ आप लोग सुन लो, हाँ थोड़ा सा रुक जाओ भाई, ये लोग बहुत तेज़ी के साथ कमेंट कर रहे हैं, मैं देख नहीं पा रहा हूँ। हम्म तो मैं अब देखूँगा इनके कमेंट। चलो, कुशीनगर से निखिल कुशवाहा जुड़े हैं, अश्वनी यूपी गाजीपुर से जुड़े हैं, औरंगाबाद बिहार से प्रदीप कुमार जुड़े हैं, विकास जी जुड़े हुए हैं भाई, इन भी यहीं कहीं से हैं यूपी से। मीरा वर्मा ये एमपी सतना से हैं, अंकित यादव मऊ उत्तर प्रदेश से हैं, शिवकांत मैनपुरी यूपी से हैं और मनोज साहू छत्तीसगढ़ से हैं, देवेश ये राजस्थान से हैं, नागौर ज़िले से, भोपाल से हैं, मालवीय देव मालवीय बिहार से हैं भाई अनिकेश, और श्री गंगानगर से हैं सुभाष, ये राजस्थान का एक ज़िला है, बलिया यूपी से हैं अनिमेश। तो बहुत से बच्चे पूरे ऑल इंडिया से जुड़े हैं, दूर दूर से, राजस्थान से कोई जुड़ा है, कोई एमपी से जुड़ा है, कोई यूपी से जुड़ा है, कोई बिहार से जुड़ा है, कोई महाराष्ट्र से जुड़ा है। लुधियाना के पंजाब से मंजीत कौर जुड़े हुए हैं, मंजीत कौर जी पंजाब से हैं, इनका जिला है लुधियाना। बिहार के सहरसा से रोशन जुड़े हुए हैं, प्रियांशु यूपी से हैं, हरी हरफित सोनकर बेटा कमेंट क्यों डिलीट कर रहे हो? अब आप लोग का कमेंट बहुत तेज़ नहीं आएगा, थोड़ा वेट करना पड़ेगा आपको, तीन मिनट में एक कमेंट आएगा, क्योंकि कमेंट बहुत तेज़ आता है तो मैं पढ़ नहीं पाता हूँ।
खाना खा लें, आज बनाया है, मौका मिलेगा कभी तो ज़रूर खाया जाएगा, अभी तो सिर्फ वही है जैसे लोग दिखाते नहीं, देखो मैंने बनाया, लो खा लो खा लो, फ़ोटो खींच के भेज दिए। हाँ तो वही हाल है। ऐसे एक जोक आता है, हाँ भाई मोबाइल में ही दिखाई हो गई तो मोबाइल में ही खिला भी दिया, तो मोबाइल में ही सब हो गया तो फिर रियल में होने का कोई मतलब ही नहीं। हाँ तो बस वही हाल है। मछली शहर से सरस्वती देवी जुड़ी हैं, मछली शहर जौनपुर। अच्छा चलिए ठीक है, फिर बंद करते हैं। बहुत बहुत थैंक यू आप सभी को, बहुत बहुत धन्यवाद सभी बच्चों को। क्लास को लाइक और शेयर करिए बाबू। क्लास का टाइम है शाम को सात बजे से, क्लास का टाइम शाम को सात बजे से है डेली। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए, ठीक है। पाँच मिनट के लिए कमेंट आप लोगों का तीन मिनट के लिए रोका गया है, इसलिए बहुत ज़्यादा कमेंट नहीं आ रहा है। तो बच्चों आप सभी PVR study 3.0 channel YouTube पे सब्सक्राइब कर लेना। चलते चलते बता रहा हूँ PVR study 3.0, क्योंकि इस पर रक्षाबंधन के बाद शुरू से रिवाइज होगा। यूट्यूब पे सर्च करोगे मिल जाएगा। इसका पूरा नाम है PVR study 3.0 स्कूल। देखो ये वो कर रहा है, गड़बड़ कर रहा है, इंटरनेट इंटरनेट गड़बड़ कर रहा है। चलो ठीक है, तो बच्चों बंद करते हैं। बहुत बहुत थैंक यू, दिल से धन्यवाद आप सभी को।